गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर की मुख्य रिवर्स। अब हम मैप की मदद से देखेंगे कि, कि ये रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं और कौन से रास्ते से होते हुए और डिस्ट्रिक्ट्स, प्लेस, एरिया से होते हुए ये चलती हैं। ठीक है, मैं आपको बता दूं ये वीडियो जो है JKP Constable exam 2024 में जो होने वाला है, JKSSB का एग्ज़ाम और SSC एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए दोस्तों चलते हैं, हम शुरू करते हैं इंदस रिवर से। इंदस रिवर जो है उसका ओरिजिन है कैलाश रेंज। ठीक है, कैलाश पर्वत के बारे में आपने सुना ही होगा, तो मैं आपको मैप में दिखाने की मदद करूंगा। ये है कैलाश रेंज। ठीक है, तो इसका जो ओरिजिन है इंदस का, वो इसकी नॉर्दर्न स्लोप जो है यहाँ से शुरू होता है। और देखिए हमने मैप के ऊपर प्लाट किया है इसका जो रूट है, तो आपको जो इंदस रिवर है कुछ इस तरह से दिखेगी दोस्तों। तो ये है इंदस रिवर। अब डिटेल में थोड़ा पढ़ते हैं। कैलाश रेंज से ये नदी जो निकलते हुए तिब्बत में जो एरिया जो है यहाँ से निकलती हुई जाती है, और ये जो एरिया है ये है लद्दाख यूटी में, यहाँ से एंटर करते हुए फिर ये चली जाती है जो लेह डिस्ट्रिक्ट है यूटी ऑफ लद्दाख की, वो इसके बैंक पे है, ये आपको दिख रहा होगा। फिर आगे चलते चलते ये रिवर्स चलते चलते पहुंचती है स्कार्दू में, जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। डोगरा डायनेस्टी के समय ये एरिया जो था वो उसका कैपिटल थी, विन समर कैपिटल थी लेह की, ये है स्कार्दू। अब ये रिवर जो है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में चल रही थी, पर गिलगित के पास ये पहुंचने के बाद रिवर जो है साउथ वेस्ट डायरेक्शन में चलती है। चलते चलते ये बिल्कुल फिर रिवर क्या है, जब पाकिस्तान में इंटर करती है जे एंड के से, तो बिल्कुल आ, साउथ में टर्न कर देती है और साउथ डायरेक्शन में चलते हुए पाकिस्तान से बीचों बीच निकलती हुई अरबियन सी के साथ मिल जाती है। तो इस रिवर को हम लद्दाख की तो लाइफलाइन है ही है, पर ये पाकिस्तान की भी लाइफलाइन है दोस्तों। बहुत ही महत्वपूर्ण रिवर है ये दोस्तों। अब हम इसके कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। इंदस रिवर, इंदस रिवर के जो मुख्य पॉइंट हैं, पहले सबसे पहले तो ये आ गया, जो ये रिवर है वो तो नॉर्दर्न स्लोप से ओरिजिनेट होती है कैलाश रेंज से, जो मानसरोवर लेक है जो मैं आपको बता दिया अभी। इसकी टोटल लेंथ जो है तीन हज़ार एक सौ अस्सी किलोमीटर है, जिसमें से ग्यारह सौ चौदह किलोमीटर जो है जो मतलब जे एंड के में ट्रैवल करती है। ठीक है, इसकी ट्रिब्यूटरी कौन सी है? श्योक है, शुरू है, जंस्कार है, झेलम है, चनाब है, रावी है, ब्यास है और सतलुज है। और ये इसको हम क्या बोलते हैं, और साथ ही साथ ये लाइफ लाइन ऑफ लद्दाख की भी है और पाकिस्तान की भी है। ठीक है दोस्तों, ये हो गई अपनी इंदस रिवर। अब आगे चलते हैं, चनाब रिवर की बात करते हैं। चनाब रिवर भी बहुत ही महत्वपूर्ण रिवर है जे एंड के की। तो ये निकलती है बारालाचा ला पास, ठीक है, जो कि है हिमाचल प्रदेश में। लाहौल और स्पीति रीजन जो है हिमाचल प्रदेश का वहाँ पे है। और देखिए इसका जो रूट है हमने ये ट्रैक किया हुआ है, आपको दिख रहा होगा। तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगी ये दोस्तों। तो ये आ गई हमारी चनाब रिवर। अब चनाब रिवर को देख लें तो देखिए ये आ गया बारालाचा ला पास जो है, यहाँ से आते हुए ये जो एरिया है ये है लाहौल और स्पीति रीजन है हिमाचल का। और ये आते हुए जब जे एंड के में जो एक पाडर रीजन है, किश्तवाड़ का एरिया है पाडर, यहाँ पे ये आ गया पाडर दिख रहा होगा, मचेल के लिए ये बेस पॉइंट है। तो पाडर में जो इंटर करती है जम्मू एंड कश्मीर में, जो कि किश्तवाड़ में है, और किश्तवाड़ भी जो है इसके बैंक पे है, ये डोडा भी इसके बैंक पे दिख रहा होगा। फिर ये रामबन आगे आगे, रामबन भी इसके बैंक पे है, ठीक है। रामबन के बाद ये है रिवर जो है थोड़ा वेस्ट की तरफ चलती है और रियासी, रियासी के बाद जम्मू का जो अखनूर एरिया है उसको क्रॉस करते हुए जे एंड के को छोड़ के ये पाकिस्तान में इंटर कर जाती है दोस्तों। पाकिस्तान में इंटर करने के बाद देखिए इसका रूट आपको दिख रहा होगा। फिर चलते चलते पाकिस्तान में ये मिल जाती है किसके साथ दोस्तों, ये मिलती है इंदस के साथ। मैं इसका पर्टिकुलरली जगह का नाम बता दूं तो ये मिथान कोट इसको बोलते हैं, जहाँ पे ये मिलता है पाकिस्तान में। मैक्सिमम सभी रिवर थोड़ी आगे पीछे करके इसी एरिया में जो है मिथान कोट है यहाँ पे ही मिलती हैं। तो ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है दोस्तों। तो अभी चनाब रिवर के कुछ जो पॉइंट्स हैं उनकी बात कर लें। बहुत ही महत्वपूर्ण रिवर है ये जे एंड के की, ठीक है। बहुत सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है इसके बारे में, इसके लिए मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा, पर जो, जो इसके मेन मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। चनाब रिवर, जो चनाब रिवर का जो एशियन नेम था वो है अस्कनी, और मैं आपको बता दिया इसका ओरिजिनेट है बारालाचा पास, जो कि लाहौल स्पीति रीजन है हिमाचल प्रदेश का। चंद्र और बागा दो स्ट्रीम मिलके जो टांडी एरिया है यहाँ मिलके क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं चंद्रभागा। तो इसका चंद्रभागा भी एक दोस्तों नाम है। इसकी टोटल लेंथ जो है 960 किलोमीटर की है, जिसमें से 540 किलोमीटर जो है जे एंड के में फ्लो करती है दोस्तों। इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, मियर नाला हो गया, मसूदर रिवर जो बिगेस्ट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण रिवर है। ये मैं जो छोटी छोटी रिवर है इनको नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा। तवी जो है इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है ये दोस्तों, ठीक है। इस तरह से हमने इसके बारे में पढ़ लिया। अब हम झेलम के बारे में पढ़ते हैं। तो ये आपको दिख रही होगी अपनी झेलम रिवर। तो इस तरह से कुछ आपको झेलम रिवर जो है मैप पे दिखेगी दोस्तों। झेलम रिवर का जो ओरिजिन है, जो पीर पंजाल रेंज जो है लेसर हिमालय की, उसमें से बैरीनाग करके एक जगह है, बैरीनाग एरिया से ये ओरिजिनेट होती हुई काजीकुंड, इसके बाद अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट, आगे चलते चलते आ गया अवंतीपुरा, ठीक है, ललितपुरा, पंपोर, फिर उसके बाद आता है श्रीनगर। श्रीनगर से चलते चलते ये आ जाती है बुलर झील में। बुलर झील आपको पता ही है एशिया की फ्रेश वाटर लेक है एज वेल एज इंडिया की। तो ये झेलम रिवर जो है इसका एक सोर्स है। फिर उसके बाद ये दोस्तों बारामूला से वैली को छोड़ देती है और ये ऐसे निकलते निकलते आ जाती है। और फिर ये जो पाकिस्तान में चला गया अभी मुजफ्फराबाद जो है, यहाँ ये रिवर पहुँच जाती है। इसके बाद मुजफ्फरपुर से सीधी ये क्या है, साउथ डायरेक्शन में नीचे आती है और जे के साथ एक बाउंड्री बनाती है। ये देखिए जे के साथ बाउंड्री बना रही है, थोड़ी सी बाउंड्री है। फिर उसके बाद क्या है, वेस्ट में टर्न कर जाती है। टर्न करने के बाद फिर ये रिवर भी दोस्तों किसके साथ मिल जाती है, इंदस रिवर के साथ मिल जाती है। तो देखिए ये है इंदस रिवर, ठीक है। ये भी मैथान कोट के आसपास ही है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है। तो ये कुछ ऐसे आपको दिखेगी दोस्तों। और ये आ गया चनाब। ये तीनों रिवर कुछ आपको इस तरह से दिखेंगी। तो अभी झेलम रिवर की बात करें, इसके कुछ जो पॉइंट्स हैं, तो झेलम रिवर क्या है दोस्तों? झेलम रिवर जो है इसका जो एशियन नेम जो है वितस्ता है और इसको हम बेत कहते हैं कश्मीरी में। और वेरीनाग स्प्रिंग इसका सोर्स है। 725 किलोमीटर जो है ये इसकी लेंथ है, जिसमें से 177 किलोमीटर कश्मीर में फ्लो करती है। ट्रिब्यूटरी है, सिंध है, पोरू है, विश्वा हो विसहाउ है, रामबेरिया है, लद्दर है, रुमोशी है, दूध गंगा है। ठीक है दोस्तों, ये कुछ पॉइंट्स हैं, उसको लाइफ लाइन ऑफ कश्मीर भी कहते हैं। ये था अपना झेलम रिवर। इसके बाद अब करते हैं बात रावी रिवर की। रावी रिवर जो है वो निकलती है दोस्तों बारा बंगर, ठीक है। बारा बंगर जो एरिया है ये कहाँ है, ये भी हिमाचल में है दोस्तों। ये है रोहतांग पास, आपने सुना होगा, जो अभी अभी इसकी में एक टनल बना था, अटल टनल भी इसी इसी पास में ही बना है, नज़दीक में ही है। तो यहाँ से ये ओरिजिनेट करती है, ठीक है। यहाँ से ओरिजिनेट करती हुई कुछ इस तरह से दोस्तों ये चलती है। तो ये क्या है, थोड़ी सी बाउंड्री जे एंड के, हिमाचल और पंजाब की भी दोस्तों बनाती है, ठीक है। इसके ऊपर एक रंजीत सागर डैम है जो कि बसोली में है। बसोली जो है वो भी इसके तट के ऊपर बसा है दोस्तों। ये है आपका रंजीत सागर डैम, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये है रंजीत सागर डैम। और ये फिर चलते चलते ये यहाँ पे क्या है, जे एंड के के साथ पंजाब और जे एंड के की थोड़ी सी बाउंड्री बनाएगी। उसके बाद दोस्तों ये क्या है, ये पाकिस्तान और पंजाब की बाउंड्री भी थोड़ी सी बनाते हुए फिर ये चली जाएगी पाकिस्तान में दोस्तों। ये कुछ आपको दिखेगी इस तरह से, ठीक है दोस्तों। ये रावी नदी है जो है ये चनाब के साथ दोस्तों मिलती है, ठीक है दोस्तों, चनाब के साथ ये ऐसे मिल जाएगी। ये कुछ इस तरह से आपको चनाब और रावी नदी ऐसे दिखेंगे दोस्तों।
चलो दोस्तों इसके देख लेते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। रावी रिवर का जो नाम है एशियंट परुष्णी भी है और इसका इरावती भी हम बोलते हैं। इसका जो ओरिजिन ओरिजिन है वो होता है बाराबंकल नियर रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश से होता है। इसकी टोटल लेंथ है दोस्तों 720 किलोमीटर। इसकी ट्रिब्यूटरी है बुद्दिल, नयोर, धुना, सियूल और सेवा, ये इसकी ट्रिब्यूटरी हैं दोस्तों। अभी आगे चलते हैं। अब दोस्तों हम पढ़ेंगे सतलुज रिवर के बारे में। सतलुज रिवर भी है जो दोस्तों तिब्बत से निकलती है दोस्तों, ठीक है। इसका ओरिजिन भी जो है इंदस रिवर का जहाँ पे ओरिजिन है वहाँ पे ही इसका ओरिजिन है। मैप के ऊपर मैंने इसको मार्क किया हुआ दोस्तों, तो ये है उसका ओरिजिन। ये देखिए ये एक लेक जैसी है, यहाँ से ओरिजिन है। इसको पूरा देखिए, जो मैं इसका ट्रैक जो है जो बनाया है मैप के ऊपर, तो ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगी सतलुज रिवर दोस्तों। ये आ गई हमारी सतलुज रिवर। और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तिब्बत से निकलती हुई जब ये चलती है, हिमालय को क्रॉस करते हुए सीधी ये आती है हिमाचल प्रदेश पहुंचती है। हिमाचल प्रदेश में दोस्तों ये एक सागर जो है हमारा गोविंद सागर, ये देखिए ये है गोविंद सागर, एक गोविंद सागर डैम है। और ये यहाँ पे भाखड़ा डैम भी इसको हम बोलते हैं दोस्तों, भाखड़ा डैम बनाती है सतलुज रिवर। उसके बाद दोस्तों ये पंजाब के प्लेन्स में आ जाती है। पंजाब के प्लेन्स में गुजरती हुई दोस्तों ये बहुत सारी सिटी सिटीज़ के बैंक जो हैं इसके साथ लगते हैं। जैसे कि आगे देखते हैं हम, आपको यहाँ लुधियाना भी इसके पास दिख रहा होगा, फिलौरी इसके पास है दोस्तों, ठीक है। ऐसे ही चलते हुए ये चलते हुए दोस्तों फिर पाकिस्तान में इंटर कर जाती है और हमारे जो जे एंड के का जो अपना पंजाब, इंडिया का जो पंजाब है इसको छोड़ देती है एरिया। फिर चलते चलते फिर से दोस्तों ये रिवर जो है चनाब के साथ लग जाती है। तो कुछ ऐसे आपको ये दोस्तों दिखेगी, ऐसे कुछ आपको दिखेगा। तो सतलुज रिवर के बारे में जो है पॉइंट्स देख लेते हैं। सतलुज रिवर जो है इसको सताद्रु भी बोलते हैं। इसका जो ओरिजिन है मानसरोवर राक्षस राकस लेक जो है वहाँ से होता है तिब्बत में। टोटल लेंथ है इसकी 1450 किलोमीटर। ट्रिब्यूटरी है इसकी बास्पा, स्पीति और ब्यास। और दोस्तों इसके साथ ही जितनी भी रिवर्स हैं हमने पढ़ ली हैं। अब इन सभी रिवर को एक बार हम मैप पे देख लेते हैं। तो ये आ गई इंदस रिवर, ये आ गया अपना झेलम रिवर और ये आ गया जो है रावी रिवर, ये आ गई चनाब रिवर और ये आ गई सतलुज रिवर। तो सभी रिवर जो हैं दोस्तों आपको कुछ इस तरह से दिखेंगे दोस्तों। कितनी प्यारी लग रही है, देखो कितना अच्छा लग रहा है। और ये सभी रिवर्स फाइनली इंदस में मिलके अरबियन सी में मिल जाती है दोस्तों। ऐसे आपको ये दिखेगा, ऐसे मैप में कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। मैप की मदद से समझना बहुत ही आसान हो जाता है दोस्तों। आपको पूरा पता चल गया होगा कैसे कैसे रिवर ये ट्रैवल्स करती हैं मैप के ऊपर दोस्तों। इनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं दोस्तों उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आऊँगा और मैप के ऊपर ही मैं आपको प्लाट करके दिखाऊंगा हर एक पर्टिकुलर रिवर की, ताकि आपको भूले ना और अच्छा भी लगेगा दोस्तों। आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल समझ आएगा दोस्तों। तो देखिए इंडिया का मैप में ऐसा जो हमारे चैनल में न्यू हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमको भी एक मोटिवेशन मिल सके और हम ऐसे ही वीडियो और आपके लिए लेके आएँ दोस्तों।